जाता हूँ इसमें मेटर में क्या क्या आता है इसमें मेन दो बटन होते है जो राइट वाला बटन है अब ही आपको गाड़ी का एवरेज दिखा रहा है ये गाड़ी में जो तेल है उसमें कितनी चल पाएगी वो दिखा रहा है रेंज यह जब गाड़ी चलेगी तो एवरेज आपको दिखाएगा कि कितनी देर ही अभी जब यह गाड़ी चलेगी जब ही दिखाएगा यह यह वापस आवरेज आ गया यह उपर आपको टैंपरेचर दिखा रहा है हए यह टो लेट्सेड में नॉब है यहापको ट्रिप मेंटर दिखाएगा ट्रिपवन ट्रिप्ट यहाँ पर गाड़ी का पुरा प्रीय प्रूल आता है यहाँ पर गड़ी का टैंपरेचर आएगा यह कलॉक है यह किलो मितर काड़ी कितनी चल चुक ही है एक्षुल यह speed meter है यह odometer है और दोस्त अब मैं आपको बताना चाहूंगा यह light है किस चीज की आती है यह light आती है hand brake की यह battery है यह आपकी गाड़ी में अगर oil खतम हो जाएगा इसलिए light है यह steering oil खतम हो जाएगा तो अगर इंजन में कोई issue होगा तो यह light है यह seat belt की light है जैसे आप गाड़ी start करेंगे यह सारी light आटमाटिक हड़ जाती है इसका मतलब गाड़ी में कोई issue नहीं है मैं दिखा था हम आपको यह देखिए hand brake हटा दिया तो light हट गई seat belt अभी लगा ही नहीं है इसलिए light जल रही है यह देखिए दोस्त एक बार गुमाएंगे गाड़ी के पारकिंग लैड जलेगी दूसरी बार में head light इसको पीछे कर देंगे तो high beam हो जाएगी नीचे करेंगे तो right indicator यह left indicator यह नीचे के fog lamp के लिए दूसरी तरफ आएंगे यह अपन उपर करेंगे तो सिर्फ wiper एक बार चलके बंद हो जाएगा यह थोड़ा दीरे चलेगा यह फिर उस से तेज यह अपन ने बंद कर दिया यह है reverse के लिए यह reverse on कर दिया तो वाइपर आपका चलता रहेगा इसको यह twist करेंगे तो पानी भी आएगा यह वापस होफ होगे